आज हम बनाएँगे सिर्फ दो कच्चे आलू से एकदम कुरकुरा क्रिस्पी नाश्ता। इसे आप मेहमानों को भी दे सकते हैं और ना इसमें हम बेसन का यूज करेंगे, ना ही मैदा का और ना ही आटे का। ये सिर्फ दो कच्चे आलू से बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाता है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम दो कच्चे आलू लेंगे, उन्हें हमें अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद उन्हें हम छील लेंगे। Hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya. हर हर महादेव। आपको recipe अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए इस तरीके से हम आलू को छील लेंगे। फिर हम ग्रेटर लेंगे, यानी कद्दूकस कहते हैं जिसे हम, उसे हम मोटी साइड से घिस लेंगे, यानी कद्दूकस कर लेंगे। क्योंकि हमें जो लच्छे चाहिए हमें वो लंबे वाले लच्छे चाहिए, हमें छोटे लच्छे नहीं चाहिए, इसमें हमें लंबे लच्छे चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमें कद्दूकस कर लेना है, घिस लेना है आलू को, और बहुत ही अच्छा टेस्टी नाश्ता बन के हमारा तैयार हो जाता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता। तो देखिए इस तरीके से घिसने के बाद इन्हें हम आलू को धो लेंगे। तो ये मैंने आलू को धो लिया है। तो देखिए इस तरीके से कितने अच्छे लंबे लंबे लच्छे निकल गए हैं। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे और ना ही इसमें आज हम किसी मसाले का यूज करेंगे। और इसमें हम डेढ़ चम्मच डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। इसमें आप कोई भी मैदा भी डाल सकते हैं या आटा भी डाल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डेढ़ चम्मच इसमें हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। इसे इस तरीके से मिला लेंगे, अच्छे से मिलाना होगा, इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। तो आप इसे हाथ से मिला सकते हैं, क्योंकि हाथ से क्या होगा, जल्दी से मिल जाएगा और अच्छे से एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से मिलके तैयार हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से बनाने के बाद अब इसकी हम गोल गोल पकोड़े टाइप में बना लेंगे। इसका आप पकोड़े टाइप में ही बना सकते हैं या आप इसे पकौड़ी की तरह भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह की टिक्की की तरह बना लेंगे और जो पानी हमें उसे निचोड़ देना है, पहले हम आलू को निचोड़ लेंगे और फिर इस तरीके से गोल गोल बना लेंगे और बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए सभी पहले हम पानी को निचोड़ लेंगे, क्योंकि हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो देखिए इस तरीके से हम सभी को बना लेंगे। तो चलिए गैस पर इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस पर रखेंगे एक पैन, उसमें ऑयल डाल देंगे, ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इन्हें हम धीमी आंच पे फ्राई कर लेंगे। इन्हें हमें हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है, इन्हें हमें धीमी आंच पर फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अब इन्हें हम एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो इन्हें हम दूसरी साइड से कर लेंगे और इन्हें हमें चलाते रहना है, जिससे कि अच्छे से चल जाए और ये लगे ना और इसका एक अच्छा सा एकदम परफेक्ट यानी अच्छा सा टेक्सचर आए, यानी ब्राउन कलर का ये होने लगेगा तो इसे हम पलट देंगे।
इस तरीके से हमें पलटते रहना है। तो इसे पलट लेंगे। तो देखिए आप देख ही सकते हैं इसमें हमें ज़्यादा समय भी नहीं लेना है। दो आलू लेने हैं, इसे अच्छे से छील के कद्दूकस करना है। कद्दूकस करके इसे हमें इस तरीके से बना लेना है। मेहमानों को नया नाश्ता हो जाएगा, ना ही बेसन ना ही किसी चीज़ का झंझट, और सिर्फ मिनटों में बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए अच्छे से दोनों साइड से फ्राई हो गया। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। इसे इस तरीके से निकालने के बाद तो चलिए अब इसे हम मेहमानों को सर्व करेंगे। और आप भी फटाफट से बनाइए और ख़ुद भी खाइए और अपने मेहमानों को भी दीजिए। तो चलिए इसे अब टोमेटो केचप के साथ हम सर्व करेंगे। और देखिए देखने में कितना अच्छा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले reetukiduniya को। नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए हर हर महादेव।